और अपने बेटों को भी जड़ा नजर में रखे हैं हम समझते हैं मेरा बेबी आए मेरा बेबी अभी तो सिर्फ सोला साल का है पाकिस्तान प्रोनोग्रफी के अंदर सेकंड पुजिशन दुनिया भर में सबसे ज़्यादा पॉण वेबसाइट नमबर डू पुजिशन में पाकिस्तान में देखे जाते हैं सोच के घिना दिया है दुख होता है और 90% यूथ है 10% बुड़ा माशा है 90% यूथ है जो पॉण वेबसाइट पे विजिल करते हैं जब ये लड़केद देखेंगे बेटे और बेटियां देखेंगे और उसके बाद उनका क्लोज इंटराक्शन फिजिकल इंटराक्शन होगा कैसे हो सकता है कि दर्म्यान में शेतान ना है याहिया अलेसलाम को भटकाने के लिए तो शेतान आ गया हमारे बच्चे ऐसे वली हो लग कि उनके उपर शेतान नहीं आएगा कौन सा मंतर पढ़के फुका है आप ना माए आखे बंगरे ना उलादे आखे बंगरे लंदो इसकमरे में कुई इती चोटी बच्छी नी बेड़ी जिसको मेरी बास समझना आ रही है सबको समझाते हैं अच्छी फैंइली के लड़के है रही है और शेतान भी तो दडर्मियां में है वो शेतान जो शरीफ माबाब को लड़ा सकता है वो दो नाम मेरा मर्द और चॉर्ड और औरॉरत के दर्मियान में मामला डिस्टरब नहीं कर सकता है एक को बहकाने ही सरता को बचा लिया लेगिन कहा जाता है इसी इंसिडेंट के बाद क्योंकि उगाने फत्वा ने लिया वो बास्चा की बहतीजी के ट्रैप में नहीं आए बास्चा ने उनको मुर्डर करवा दिया उनको गतल करवा दिया ये आजमाईश आई उनकों को इसी तरह से आपने हदीज क वो बहुत मशूर वाकिया सुना है वो जो तीन लोग एक तुफान में एक गार में बंद हो गए थे और गार के सामने पत्थर आगया था बड़ा सा तो फिर तीनों ने बारे बारे अपनी अपनी कोई नेकी जो उन्होंने सिर्फ अल्ला की खातिर की थी उन्होंने उसको मे बताई कि मेरी एक कजन थी जो मुझे शदीद प्यारी लगते आप कभी कजन रह सकते हैं जिसको आप शदीद प्यारी लगते हैं अब इसका मतलब यह थोड़ी है कि जो आपको प्यारा लगता है आप विंडो शॉपिंग ना करें खाले आप उसके साथ जो करना चाहें वो कर लाइं लॉट्स तिंग तर गुएंगा मा समझती है मेरे बच्चे इतने मासों मैं क्या कुछ नहीं हो रहा है इस माश्य के अंतर जहां आपका मीडिया पहुंच चुक है हमारे तो अब तो सुने ड्रामों का भी बहुत बुरा हाल हो चुक है मैंने तो एक अरसे से ड्रा कि इस तरह की जो थी वो सीरीज आया करती थी यह पाकिसान की तो नहीं थी और भी इस तरह के शोज आते थे इवन उन वेस्टर शोज के अंदर वो हजवन वाइफ को दो अलग अलग सिंगल बेट पर दिखाते थे अगर आप में से कुछ को याद हो तो आपका अंदासर हो क और आपके माशरे को इनी ड्रामों के जरीए तो एजुकेट किया जा रहा है बेहयाई की तरह अगर ड्रामे अच्छाईयां प्रमोट करते होते होते मौरल लेसेंस प्रमोट करते होते तो पाकिस्तान का 60-50 साल में ये हाल ना होता निकल आए अपनी इस फैलिसी से बाहर है ब्रेनवाशंग हो रही है और कुछ पी नहीं हो रहा है अगर अपनी ब्रेनवाशंग करनी अपनी अपनी ऊल़ाब ली तो जा को पुछान के सामने पिठाए It's a better brainwashing You will be on the safe side actually, at the time of your death and after your death ये brainwashing आपको फाइदा देगे तो जब ये शक्ष हैता है कि मुझे अपनी कजन बहुत ज्यादा पसंद थी इतनी पसंद थी कि दुनिया में कोई मर्द इतना किसी और से महबत नहीं कर सकता और फिर इसने अपने दोस्तों को बताया कि हुआ ये कि मैं उसको सेड्यूस करने की कोशिश करता था मगर वो मेरी तरफ बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं होती थी फिर एक वक्त आया कि हमारे इलाके में कहद आ गया और जब कहद आया तो इस मेरी कजन की हालत ये हुई इसकी फैमली की कि इनको पैसों की जरूरत पड़ गई तो ये मजबूरी में मेरे घहर आई कि हमें कुछ अनाज या पैसे दे दे जाए तो मैंने उसको 120 दिनार दिये इस कंडिशन पर कि वो मेरे साथ एक रात गुजारने को तेया जाए मजबूरी से पाइदा उड़ा है उसकी कजन ने 120 रुपे ले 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 120 दिनार ले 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 और कहा ठीक है फिर ये शक्ष कहते है मेरी कजन ने मुझे कहा इत्तकि ला अल्ला का तक्वा इख्यार कर और ये शक्ष कहते है अल्ला मैं उससे बहुत महबद करता था लेकिन सिर्फ इस एक जुम्ले ने मुझे इस औरत से दूर कर गया मैं उठा और अपना पैसा भी वापस नहीं लिया और मैं वहाँ से निकल गया ये मेरी नेकी सिर्फ आपकी खाते थी इसलिए कि आप जानते हैं मैं उससे बहुत महबद करता था तो हमारी मुझे दूर कर देजए और पर अपर आदीस में आता है इसी तरह से एक वाकिया लिखते हैं कि एक मरतबह एक आदमी और जबदस्ती सहरा में ले गया और उससे का देखो किसी को पता नहीं चलेगा मुझे ये अलफाज नहीं किताब में पढ़ड़ी थी असलिए अज़गा अज़गा पूछें कभी लड़कियों से मर्द उनको कैसे उल्लू बनाता हैं कॉंट्रसेप्टिव्स आम हैं बगार प्रस्क्रिप्शिंस के मिल जाता हैं It's a easy safe sex outside the boundary of nikah कैसे लड़कियां pregnant होती हैं और कैसे पिर ECP's के लिए भाबती हैं emergency pill खाने के लिए मैं कोई आपको ड्रामों के किस्से और फिल्मों के किस्से नहीं बता रहे हैं This is happening under our Moses इसी शहर के अंगा उस शक्स ने कहा कि देखो ना यहां कोई तुमें देखेगा ना मुझे देखेगा हम अपने खुआश पुरी करते हैं और नहीं वापस चले जाएंगे यहां कोई भी नहीं है अधेरी रात है और सिर्फ आसमान पर सितारे हैं उस और ने कहा आइना हुआ अल्लदी खलका काउकबा वो कहा है जिसने इन सितारों को बनाया उस शक्स के उपर ऐसा खौफ तारी हुआ कि वो इस औरत को वहां तनहां जोड़ कर भाग है सिर्फ अल्लदी का खौफ सिर्फ अल्लदी का खौफ इनसान को इस गुनाह से बचा सकता है इस तरह से एक और बहुत एहम वाक्या हदीस की कताबों में आता है और मुस्लिम ट्रिडिशन में बहुत एहम है इमाम सीरिन का वाक्या भी एक है वो कहते हैं कि मुझे अगर खौफ में भी खौफ शूरत आती थी तो मैं समझ जाता था कि ये शेतान आप और में औरते हैं उमें अंदाज़ा नहीं मर्दों को आते हैं ऐसे खौफ हर औरत हर खुबसूरत औरत अगर एक खुबसूरत औरत आपको अच्छी लगेगी कम ओन भी नाची आपको अच्छी लगेगी वट अबाउट अ मैं एक खुबसूरत औरत एक मर्द को कैसे लगेगी आप से सौग होना ज़्याद अच्छ लगए और मर्द के जहन को औरत के हिसाब से अलना ने ऐसे बनाया कि मर्द उसको फैंटसाइस कर लेते यह जो आप अपने प्यारी प्यारी तस्वीरें फेस्बूप पर डाल देते और घंटों बैठकर मर्द देखते रहते फिर कहते हैं पेट में दर्द फिर कहते हैं टांग में दर्द फिर कहते हैं कमर में दर्द फिर कहते हैं अब पेट खराब हो गया फिर कहते हैं दिल में दर्द यह क्यों होता है नजर बरहत है मर्द देखते रहते और क्या कुछ नहीं हो रहा सोशल मीडिया पर फोटोशॉप का एप, सौफ़वेर साथ जानते हैं न, सब बच्चों को पता है फोटोशॉप का जितनी पॉण्ड मूवीज पाकिस्तान में बन रही है आपका फेस्बूस की तस्वीर लेकर फोटोशॉप करके आपका चेहरा उतारेंगे और उस नेकल औरत पर लगा देंगे इस नॉट अफन, इस नॉट जोग कितनी औरतें, कितनी लड़कें ब्लाक्मेल हो रही है माबाब की हालत परी हुरी हुई है इसने कि उससे वीडियो बनाकर माबाब को ब्लाक्मेल करने के लिए भेज दिये दो रैंसम हमें, दो करोड रुपया वरना हम तम्हारी बेटी की वीडियो लगा ज़ते हैं भी आप हालकि उसकी बेटी की है भी ने वे लिविए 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 इन दे टाइम्स अफ्राइल और फितने का दौर देखें आजमाईश तो किसी भी सूरत में आनी है हम समझते हैं, हम अपनी मर्जी की जिन्दगी गुजाते रहेंगे जैसे चाहो जी हो, तो कोई आजमाईश नहीं आएगी आजमाईश तो कि मुं भी आएगी, देख लिए उन वर्तों को और अन हो और आजमाईश नहीं आएगी अबने सीरिं कहते हैं मुझे मालूम होता था जब मेरे ख़ाफ में कुपसूरत और अती थे कि ये शेतान है, फास्रिकु बस्रि मैं खुआख में भी अपनी नत्रों से दूर कर लगी था अल्ला हमारे मर्दों को, हमारे बेटों को और हमारे शोहरों को ऐसा तक्वा अता करे कि खुआख में भी वुशूरत और नज़र आए तो नज़र भेड़े वो कहेंगे क्यों खुआख भई उसमें कहें दराज़ आपको तक्वी की बात है, खुदाख़ी की बात है अबैद अबन अमेर रदियल्लाहुन सहावी है अबैद अबन अमेर सहाबा के भी स्कॉलर थे और अबैद अबन अमेर के लिए मशूर था कि बड़े हैवी लेक्चर दिया करते थे यहां तक आप अंदाज़ करें, हजरत अमर इनका लेक्चर आके सुना करते थे तो बड़ा हैवी लेक्चर दिया करते थे और बड़े मुत्वी इनसान अपने माश्रे में मशूर थे इस दौर में एक इसी इलाके में मक्का के इलाके में एक औरत थी जो एक्स्ट्रा-अर्डिनरी खुबसूरत थी बास दोगों को अल्ला ताला ने एक्स्ट्रा-अर्डिनरी खुबसूरत बनाया होता है बहुत खुबसूरत थी चेहरा चुपाती थी नपाब लगाती थी अपना और उसका अपने हुसन पर नाज विवाती एक मतब अपने शोहर से कहती है शीष आइने के सामने खड़े होके कि कोई हो नहीं सकता जो इस उसुरत चेहरे को देखे और टेम्ट नहीं हो उसका शोहर कहता है हाँ बात तो सही है सिवाए एक मर्ग के बीबी ने बूचा कौन तो शोहर ने कहा अबैद अबन अमेर वो इतने तक्वावाले हैं को तुम्हारी कुशूर्थी से भी टेम्ट नहीं है लगा अपने बंदों की हफाज़त करता है इसलिए के लगा बंदे अपने आपको पुरान की और इवादत की हफाज़त में रखता है उस औरत ने अपने शोहर से कहा Allow me to study him मुझे अजाज़त दो कि मैं जाके उनको trap करने की कोश़श करूँ शोहर मैं कर जाओ जाके कोश़श कर लो ये गई अपना नकाब लगा के गई और ऐसे की जैसे ये फत्वा पूशने के लिए आई पास आके बैठी और उसके बाद कहती है कि मैं थोड़ा और करीब चली गई और जब मैं करीब गई तो मैंने अपना चेहरा खोल दिया जब मैंने चेहरा खोला खुबसूरत और अभी आपको क्या बताया एक नॉर्मल हेल्दी मर्द किसी खुबसूरत और देखे का तो उसको अच्छी लगेगी जब इससे और ने अपने चेहरे से पर्दा हटाया तो उबैद एबने उमेर ने कहा इत्तकिला अल्ला का तक्वा इफ्तियार करो इस और ने कहा इन्नी कद फुतिन तु बिका फंदुरु फी अम्री मैं तुम्हारी तरफ अट्राक्शन महसूस कर रही हूँ सो कंप्रीट माइन माइन सिड्यूस कर रही है अबैद इबने उमेर को यानि तुम मेरी नीड फुल्फिल करो मुझे तुम में अट्राक्शन महसूस हो रही है अबैद इबने उमेर स्कॉलर थे हैं न यह नहीं के डान डपट के बाएर नकाल दिया धके मार के बाएर नकाल दिया एक औरत जिसके जहन में अबैद इबने उमेर के अगर तुमने तुमने पूरी नीड पूरी कर दूँगा उदर ने सवाल किया यह बताओ जब मौत का फरिश्टे तुम्हारी रूह निकालने आएगा क्या तुम उसक्षुश होगी अगर तुम्हारी आज ये नीड मैंने पूरी कर दूँगा तो ओरत कहते है अल्लाहुमाला नहीं नहीं बिल्कुल नहीं मैं खुश नहीं होगी अबैद इबने उमेर कहते हैं इसादक ती सच कहा तुम्हारी पिर अबैद ने पूछा क्या तुमको जब कबर में दफना दिया जाएगा और फरिष्टे उठा कर तुम से सवाल करेंगे उसक्या तुम्हारी तुम्हारी नहीं होगी अपनी इस नीड की वज़़े से अगर मैंने पूरी कर दी और तुमें नहीं मालूम होगा कि तुम कामभी से सिरात कर लोगी के नहीं इसलिके तुम्हें नहीं पता जहन्म का कान्टर तुमें नीचे खैंच ले क्या उस वक्त तुम्हारा यह अमल तुमको सिरात करोष करने में मदद करेगा या नुillarन। रेगा क्या तुम उस्वक शर्मिंदा नहीं होगी उसने का हाँ शर्मिंदा हूँ अज़र्द उबैद ने कहा सदक थी सच कहा तुमने उन्हें ने कहा जब मीजान लाए जाएंगे और तुम मीजान में अपने इस इवल सिन को देखोगी इस गुनाह को देखोगी तो क्या तुम खुश होगी अगर मैं तुमारी ये नीड अभी पूरी कर दूँ कहती है अलाहूमाला उची आवास में बोला उसन नहीं कभी भी नहीं अज़र्द उबैद ने कहा सदक थी अज़र्द उबैद ने कहा इसको तुमारे सामें दिखा दिया जाएगा आज की जुबान में इसकी सी सी टी वी फुटेच सब के सामने तुमें दिखाए जाएगी अल्लाह सामने मौजूल होगा तो क्या तुम उसक्षुश होगी चीख कर बोले तीन मरतबा अल्लाहुमाला अल्लाहुमाला हजट अभैथ ने कहा सदकती पत्तकि लाह या अमतिल्ला एल्ल्य के बंदी अल्ल्ह का तकवा इखत्यार करो एल्ल्ह Buddhist अन अमल्लाहु अलभी वाह्सनाई ले इसको तुमको ने तुमें दी है उसको उल्ल्ह के रास्ते में कि मेरी बीवी हर रात दुलन की तरह अंत्यार होती थी ऐसा क्या आपने इस पर जाजू कर दिया कि अब यह हर रात जो है वो मेरी जरूरत पुरी करके फिर नमास पर खड़ी हो जाती है हर वक्वख जहुद इक्तियार करती रहती है अल्ला का खौफ इनसान को इस गुना से रोक सकता है किसी इनसान की जुबान में ताक्त नहीं है कि वो इस गुना से आपको रोक सके अपने दिल को मजबूत कीजे अपने अल्ला से मदद मांगे अपने अल्ला से तौफीग मांगे कोई गुनजाश नहीं है कि हमारे friends circle के अंदर लड़किया होते वे लड़के हों और लड़के होते वे लड़के हों आपके WhatsApp groups हैं आप उसमें बातने करते हैं कीजे Within Limits कीजे कोशिश कीजे प्राइवरी चैट नट करें लड़कर के साथ याद रुखें This is called Cyber Khalwa आप सलिए लड़के ने कहा है कि जब एक महर नामहरम मर और एक नामहरम औरत इकटे होते हैं तो तीसरा दरम्यान में शेतान होते हैं आप किसी के साथ अगर अकेले नहीं हैं किसी जगा पे किसी कमरे में What is this WhatsApp chatting window This is Cyber Khalwa This is Cyber Khalwa ये भी तनहाई है आपकी रास्ता में आपकी नियत पर शक नहीं करें ने किसी बच्चे की नियत पर शक नहीं करें अल्ला ने कहा है ये रास्ता बुना की तरफ लेकर जाएगा बस मेरा इमान होना चाहिए मेरे रब ने कहा है मैं अपने रब के नाफरमानी नहीं कर सरसर किसी को बुरा डिकलेयर करने की बात नहीं है अपने लिए इहत्यात और प्रिकॉशन थामने की बात इससे पहले के कोई हमसे गलती हो इससे पहले के हमारे लाइफ स्टाइल के अंदर बुना शामिल हो जाएं इससे पहले कि आपकी कल की जिंदगी में आज की जिंदगी का इंपक्त है आज इतनी यह अनमेरिट बच्चेयां दोस्तियां रखते हैं लड़कों के साथ कल को आपका शोहर आएगा उसके साथने अपने इस दोस्तों कैसे इंटर्डियूस कराएंगी बेटें कहती हैं तो क्या हो गया हो गया उसकी भी दोस्तों ली आर वी लिविंग इन सच साइटीज तो फिर वही होगा जो आपको आज अपनी नाख के नीचे नज़र आ रहा है ज़रा डाइवोर्स रेट तो चेक कीजिए सिंध हाई कोट का इन टॉलरेंस लेवल तो चेक लएजए और्टों में और मर्दों में उल खबीफोन लिवज़ात जब आप और मैस जिंदगीao गजारेंगे तो पर नसीब में ऐसे ही लोग आएगे और जब नसीर में ऐसे लोग आएंगे तो फिर उरस heat लेगों, स्ट्रेस और डिस्पेर का शिकार उूँगे, कुछ नहीं होगा अल्ला को नारास करके हम खुछ नहीं हो सकते अल्ला की नाफ फरमानी करके हम पुर सकून नहीं रह सकते اللہ کی دیوی شریعت کو توڑ کے हम زندگی کو ترقی کے ساتھ نہیں گزار سکتے ये fake modification अपने उपर سے उतार कर भेंगिए आप दीन की अलम बंदार आप पर जिम्मदारी है आपके उपर responsibility है आपने अपनी क्लास की लड़कियों को अपनी उनिवरस्टी की लड़कियों को इस रास्ते पर लेकर आना ये आपका काम है और अगर आपके घरों के अंदर आपके भाई ये आपके शोहर इन चीजों में इन्वाल्व हैं खुदा आना खास्ता तो प्लीज अपनी दौाओं को बढ़ा दीजे जहां तक भाई का मामले उसको समझाया जासा जहां तक शोहर का मामला है अगर मामला सिर्फ चैटिंग की हद तक है तो मेरा आपको मशवरा ये है कि गिरगडा कर तहच्चुद में अल्ला से दौाइं मांगे गिरगडा हैं अल्ला के सामने और अपने इखलाद और अपने किरदार से अपने शोहर का दिल जृतने की कोशिश करें अगर कोई खुदानाफस्ता विर्कुली ग्रॉस पागल बने वाला आदमी नहीं तो नॉर्मल आल्मी शेतान की बातों में आगिया याद एक लिगए ये बात इस मामले में आप शोहर की तर्बित नहीं कर सकतें अगर आप उसको पिन पॉइंट करेंगे नहीं तो पता चल चुका है आपकी दोस्ती किस्से मैंने देख लिए आपकी चैर्ट मुझे मालूँ है आपका पासवर्ट उसके बाद क्या होगा उसके बाद सिर्फ जगड़ा होगा लड़ाई होगी और कुछ भी नहीं होगा एक दूआ कीजिए दूसरा अपने किरदार और अपने अखलाग को बहतर करने की कोशिश कीजिए और तीसरा ये कि अपने शोहर के साथ प्यार महब्बत का मामला ऐसा रखिए कि उनको किसी दूसरी औरत की तरफ देखना ना पड़े बास लोग होते हैं प्राब्लमाटिक कितना भी बीबी महब्बत कर ले फिर भी उनको शेतान की बताईवी जग़ा पर मुँ मारना होता है अल्ला पल्ला किसी औरत को कभी किसी आजमाश मा चॏना धाए ल्वार दिल को सकून अता करे अल्ला माह को आओलादों की तरफ से आखं़ों की धंड़क अता करे अल्ला हम सब की ऑ узнаदों की हमारे बेटे हो या हमारी बेटिया हो اللہ उनकी हफासत फर्माए اللہ हमारी जुबान में वो टाकत नहीं है कि हम आपके इल्म की तरफ और आपके दीन की तरफ इनको जोडने का जरिया बन सकें اللہ हमारी उलादों का हाथ पकड़के इनको दीन पर चलादे اللہ इनके दिलों की सकती दूर करते है اللہ इनकी अकलों को अपने कुरान और अपने कलाम के ताबे करें اللہ इस उमत से आपने बड़ा वाम ले रहे اللہ हमारी उलादों को भी उसने काम का हिस्सा बना दीजे اللہ रमजान के आखरी दिन ने और हमारे तोटे-पोटे नेखियों के साथ हमारे चोटे चोटे आमाल आदे, अल्ला हम शेतान से बच्चने की ताकत नहीं रखते, मगर सिरफ आपकी मदद के साथ, अल्ला स्कूल हो, या कॉलेजिस हो, या वर्ड प्रेसिस हो, या दुन्या की कोई जगा हो, अल्ला हमारी उलाद की हफाज़त फर्मा, अपने रहमत वले फरिश्टों के साथ, अल अजाब से पहले हमें हिदायत दे, अल्ला तक्रीफ से पहले हमें हिदायत दे, अल्ला मौत से पहले हमें हिदायत दे, अल्ला तमाम बर्ममीन की बक्षिश फर्मा, अल्ला तमाम लोगों को जहन्म की आख से बचा, अल्ला हमारी गर्दनों को आख के अजाब से महफूज र अल्ला हमें ऐसे हाल में मौत दे कि हम अपने अंजाम से खुश हूँ और आप हम से राजी हूँ सुभाना का लाहिम्मा वावी हम्दी का नशद अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तागबिरू कवनतू इलाइक जजाका लो खेर असलाम अलैकुम वराहनतु लाहि वबरकातू